हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कशन करने वाले हैं शोषण के बारे में कि शोषण होता क्या है और किन लोगों का शोषण किया जाता है और किसके द्वारा किया जाता है, शोषण का मतलब क्या होता है, शोषण से क्या तात्पर्य है, और इस वीडियो में यही जानने वाले हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। परंपरागत रूप से शोषण का अर्थ किसी व्यक्ति या वस्तु का लाभ उठाना है ताकि आप उससे लाभ उठा सकें। आर्थिक दृष्टिकोण से लगभग हर चीज़ का, चाहे लोग हों या पृथ्वी। दोस्तों शोषण किसी भी चीज़ का हो सकता है, किसी भी इंसान का हो सकता है। और यहाँ पर बात शोषण पृथ्वी की भी की गई है कि बहुत से ऐसे हम खनिज पदार्थ हैं जो पृथ्वी से ले रहे हैं, लेकिन बदले में हम कुछ नहीं कर रहे हैं। पेड़ों को काट रहे हैं, लेकिन क्या कर रहे हैं हम, पेड़, नए पेड़ नहीं लगा रहे हैं। जो हमारे पृथ्वी पर पेड़ हैं उनको तो काट लेते हैं अपने मतलब के लिए, लेकिन नए पेड़ों को नहीं लगाते हैं। ऐसे ही इंसान के साथ होता है। कई लोग समाज में ऐसे होते हैं जो इंसानों का शोषण करते रहते हैं, उनका इस्तेमाल अपने फ़ायदे के लिए करते हैं और बाद में जब उनका मतलब निकल जाता है तो उन लोगों को छोड़ देते हैं। ऐसे ही कोई संस्था हुई जो किसी व्यक्ति का शोषण कर रही है और उन्हें ना बढ़ाकर उनका जो उपयोग करके वो आगे बढ़ जाती है, लेकिन जो जिसकी मदद लेते हैं उसको आगे नहीं बढ़ाते हैं, तो यही शोषण होता है। वैसे थ्योरिकल भाषा में आपको बता दिया। तो हम यहाँ पे देखेंगे कि परंपरागत रूप से शोषण का अर्थ किसी व्यक्ति या वस्तु का लाभ उठाना है ताकि आप उससे लाभ उठा सकें। आर्थिक दृष्टिकोण से लगभग हर चीज़ का, चाहे लोग हों या पृथ्वी, शोषण किया जा सकता है, यानी उनसे कुछ छीना जा सकता है। शोषण तब होता है जब कोई व्यक्ति किसी दूसरे के काम का अनुचित उपयोग करके खुद को बेहतर बनाने का अवसर देखता है, यानी दूसरे व्यक्ति के उपयोग कर लेता है और अपना तो तरक्की खूब कर लेता है उसका उपयोग करके, लेकिन उसको आगे नहीं बढ़ने देता है और अपने आप खुद आगे बढ़ जाता है दूसरों की मदद से। तो वह एक प्रकार का शोषण ही होता है। लोग दूसरों का शोषण करके खुद धनी या आगे बढ़ते रहते हैं। ये हमारे समाज में बहुत ज़्यादा होता है। महिलाओं का भी शोषण किया जाता है, यानी शोषण एक जो शब्द है बहुत बड़ा शब्द है। प्रत्येक क्षेत्र में आपने देखा होगा कि लोगों का शोषण किया जा रहा है, महिलाओं का शोषण किया जा रहा है। कुछ ऐसे जो समाज में जो कुप्रथाएँ होती हैं या फिर ऐसे कुछ लोअर कास्ट के लोग होते हैं उनका शोषण किया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं रूप से आपने देखा होगा कि शोषण कहीं भी हर जगह आपको देखने को मिल सकता है। शोषण शोषण हर जगह आपको देखने को मिल सकता है। ये किसी ना किसी व्यक्ति के द्वारा किया जाता है या किसी संस्था के द्वारा किया जाता है या किसी पशु पक्षी या जो हमारे पृथ्वी है उसके साथ भी शोषण किया जाता है। उससे कुछ कीमती वस्तुएँ निकाल लेते हैं, पेड़ों को काट देते हैं, जीव जंतुओं को भी अपने मतलब के लिए उसका उपयोग करते हैं। बाद में उन्हें क्या होता है, हम उन्हें उचित भोजन भी नहीं देते जानवरों को और उनका शोषण करते रहते हैं। इसलिए शोषण किसी भी चीज़ का हो सकता है। जो भी चीज़ पृथ्वी पर उपस्थित है वो सब शोषण के अंतर्गत आती हैं या शोषण उनका कभी ना कभी जरूर किया जाता है। शोषण केवल तभी हो सकता है जब अपूर्ण प्रतिस्पर्धा हो, जहाँ किसी वस्तु का उत्पादन करने वाले श्रमिकों और उस वस्तु के खरीदारों द्वारा भुगतान किए जाने वाली कीमत के बीच जानकारी में अंतर हो। नियोक्ता जो कर्मचारी को भुगतान करता है और उपभोक्ता का पैसा इकट्ठा करता है, उसके पास ये जानकारी होती है, जिससे नियोक्ता अनुपातहीन रूप से बड़ा लाभ कमाता है। यदि बाजार पूरी तरह से प्रतिस्पर्धा होता है, जहां खरीदारों और विक्रेताओं को बाजार के बारे में समान जानकारी होती है, तो एक पार्टी के लिए दूसरे पर बढ़त हासिल करना संभव नहीं होता है। शोषण उन लोगों का हो सकता है जो कमजोर स्थिति में है, जहां उन्हें वित्तीय ज़रूरत होती है, उनके पास शिक्षा नहीं है या उनसे झूठ बोला गया है। दोस्तों, शोषण किनका होता है? जो कम आर्थिक रूप से कमज़ोर होते हैं, जो शिक्षित नहीं होते हैं और जो जिनसे झूठ बोलकर उनका फायदे के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो शोषण वहीं पर होता है जहाँ पर शिक्षा नहीं होती है। इसलिए दोस्तों, हमें अगर अपने शोषण से मुक्त होना है, यानी अपना शोषण नहीं करवाना है, तो सबसे पहले शिक्षा को हासिल करना होगा। अगर हम शिक्षा को हासिल कर लेते हैं तो कोई भी दुनिया में आपका शोषण नहीं कर सकता। आप अप जैसे ही आपका शोषण होगा तो अपना आप उस बंदे से हक मांग लेंगे। तो इसीलिए कहते हैं दोस्तों, अगर आप शोषण से बचना चाहते हैं तो शिक्षित बनिए और दूसरों को भी बचाइए। उनका जब शोषण होता है तो आप अगर शिक्षित होंगे तो उनको शोषण को भी बचा सकते हैं। आप समाज सेवा कर सकते हैं। बहुत लोग ऐसे पढ़े लिखे नहीं होते हैं, उनका लोग शोषण करते हैं, धनी लोग शोषण करते हैं मजदूरों का। तो कह सकते हैं कि अगर आप शिक्षित होंगे तो समाज की भी सेवा कर सकते हैं और स्वयं की तो कर ही सकते हैं। जब पढ़े लिखे होंगे तो आपका कोई भी शोषण नहीं कर सकता और अगर आपसे काम करवाएगा भी उसका उचित धनराशि आपको दी जाएगी।
दोस्तों, हम देख लेते हैं कि शोषण की परिभाषा क्या हो सकती है। शोषण तब होता है जब एक पक्ष व्यक्तिगत लाभ के लिए दूसरे के प्रयास और कौशल का गलत तरीके से उपयोग करता है। दोस्तों, शोषण उसी व्यक्ति का होता है कि कोई भी धनी व्यक्ति है, वो किसी मजदूर से काम करवाता है और अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए उनसे 24 घंटे काम करवाता है और उसके प्रयास और कौशल का गलत तरीके से उपयोग करता है। वो क्या कहता है, उस मजदूर को सही से उसकी जो दिहाड़ी बन रही है उसको भी नहीं देता है, उसकी मजदूरी भी नहीं देता है और उनकी जो कंपनी है उस धनी व्यक्ति की वो दिन रात वृद्धि हो रही होती है उसके धन में, लेकिन वो मजदूर को सही टाइम पर कभी पैसे नहीं देता है। तो ये एक शोषण का उदाहरण हो सकता है, किसी धनी व्यक्ति के द्वारा मजदूर के काम किए जाने पर भी धनराशि समय पर ना देना, तो ये शोषण के अंतर्गत आ सकता है। दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आपको शोषण से संबंधित अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।